आपकी वोक्षीट नमबर थर्टी फाइफ तो पहले आप लोग इस अच्छे से लेबल कर लेंगे डेट डाल देंगे क्लास सब्जेक्ट अपना नाम अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चे हो कैसे हैं आप सब उमीद करते आप लोग अच्छे होंगे चले पढ़ना शुरू करते हैं आज हम लोग पढ़ेंगे फोर्स और प्रेशर के बारे में वी हाव अलेडी लर्न दाट फोर्स इस पुल्ट और पुश हम यह सब जान चुके हैं यह पहले ही पढ़ चुके कि किस तरह से फोर्स का मतलब क्या हो किसी अबजेक के अंदर मोशन पैदा कर देते हैं उसे हिला देते हैं या उसके साइज को भी चींज कर सकते हैं साइज और शेप को नौ वी विल लर्न अबाउट दा मैंगिट्यूट और डैरेक्शिट ऑफ ट फोर्स आज हम क्या पढ़ेंगे मैंगिट्यूट के बारे में पढ़ेंगे और इसके इलावा उसके direction के बारे में पढ़ेंगे Force is a physical quantity that has both magnitude and direction जो आपका force है वो एक physical quantity है जिसमें आपकी magnitude और direction दोनों चीज़े होती है अब यहां देखें बताया है the direction in which an object is pushed or pulled is called the direction of force ठीक याली जब कोई object कहीं से धकेला जाता है या घसीता जाता है और जिस direction में वो move करता है या चलता है उसको हम लोग force कहते है the magnitude of the force magnitude का मतलब यह होता है means how much force is applied all an object याली कि उस चीज़े को वो भी जो भी वो object है उसे घसीतने में या धका देने में या पुल करने में या पुष करने में हमको कितनी force applied करना पर लइए याली हमें कितनी थाकत लगाना पर लएए उसको हमलग magnitude कहते है the strength of a force is usually expressed by its magnitude और यह जो हम भी force की strength लगाई याली जितनी हम भी force लगाई यह आपकी किसमें express की जाती है magnitude में express की जाती है The unit of the force is Newton यालिकि जो force की unit है जिसमें हम दापते हैं उसको हम Newton बोलते है It's been we major the force in Newton which is explained as L ठीक है अगर हमें कहीं Newton को denote करना है तो उसके लिए हम capital L का इस्तेवाल कर सकते है L changes in direction or magnitude of the force there is change in the effect of force ठीक अब यह कहते हैं यहापे कि जो भी चीज़ हम change कर रहे है magnitude या जो भी force हम change कर रहे है वो आपके magnitude की वज़े से उसका direction change हो सकता है अब आगे लिखा है if two force are acting on a body in the same direction the net force is the sum of two force ठीक है यानि कि अगर कोई एक object है उसमें दो force लग रहे हैं same direction में तो इसका मतलब है कि वो जो force है वो double हो जाएगा यानि प्लस कर लिया जाएगा if two force are acting on a body of the opposite direction for the net force is the difference of two forces ठीक है यानि अगर एक object है उसको इधर और इधर दोरो तरफ से force लगाया जा रहा है opposite direction में भी force लगाया जा रहा है तो इसका मतलब यह है कि जो force है उसको हम क्या करेंगे बाहिलस करेंगे ठीक है if the two force are equal in amount and opposite in the direction the net force on the body will be zero यानि कि जब इस तरह से किया जाएगा कि एक अपनी तरफ कीच रहा है दूसरी अपनी तरफ कीच रहा है तो net force जो है वो मेंशा 0 निकलेगा ठीक है चलिए आगी पढ़ते हैं अब यहां आपको लिखा है now check yourself अपने आपको जाचे fill in the blanks अब आपको fill in the blanks बताने है push or pull is called तो यह क्या है आपका force है रहा आगे देखे क्या लिखा है इस सारे चारो पाचो आंसर में आपको एक साथ दिखाऊंगी फटा फट पहले में से पढ़ लेते a dash can change the state of motion of an object वो क्या चीज़ है जो आप object के motion को change कर सकती है next आपको लिखा force has both magnitude and dash तो यहां पर क्या है कर जल्दी से बताईए कि magnitude होता है और next क्या होता है अभी हम उपर सारा पढ़ के आए आंसर में आपको एक साथ दिखाऊंगी the strength of force is usually expressed by it तो अगर हमें force जो होता है force को किसमे usually expressed करते है तो आप बता देंगे newton में the unit of the force is क्या होता है n ठीक है चले इसका answer देख लेते जल्दी अब देखिए अब आप इसका answer यहां से लिख सकते हैं कि पहले में आपका आजाएगा direction of the force second में force, third में direction, fourth में आपका newton और पाच्वे में भी आपका newton ठीक है कर लेंगे चलिए अगला question पढ़ते हैं अब यहां आपका next question लिखा है if two force of 5N and 3N are acting on the body same direction ठीक है the resilient force will be तो क्या हो जाएगा हमने भी पढ़ा कि वो plus हो जाएगा जब same direction में लगेगा तो plus हो जाएगा यानि इसका answer हो जाएगा 8N ठीक चलिए देखते हैं क्या में करना कैसे है तो देखिए आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि the resilient of force is F ठीक है कैसे F1 या F2 तो यानि F1 किता था 5N था और F2 किता था 3N था ठीक है इस तरह से में इसे करना है चलिए अगला question पढ़ते हैं अब यहाँ आपका last question लिखा है तो इसका answer क्या आएगा 2N चले लेकिन इसका answer देखते हैं कि ऐसा क्यों आया तो आप यहाँ से लिखेंगे कि इसका answer हो जाएगा 2N force can be positive and negative it will show their direction ठीक है कि force जाए वो negative वो positive दोनों तरहा हो सकते हैं क्यों क्योंकि वो इसके direction को show कर रहा है लिख लेंगे चले तो आज की वक्षिट को भी खत्म करते हैं अची वीडियो में बस इतने अगर आपको माई वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक को शियर करें अगर भी तक आपने मैच आपको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मैच आपको सब्सक्राइब करें थैंक यू फो वाचिंग